अब हमने लॉन्ग वीडियो बना दी, लॉन्ग वीडियो डालना शुरू कर दिया है, तो आपकी वीडियो के अंदर व्यूज़ कैसे आएंगे? अगर आपकी वीडियो कोई देखेगा नहीं, आपकी वीडियो पर व्यूज़ नहीं आएगा तो आपका 4000 घंटे पूरे नहीं होंगे। सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का फिर से एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे लोग जिन्होंने नई नई चैनल बनाई है उन लोगों को बहुत सारा प्रॉब्लम हो रहा है कि 4000 घंटे का watch time बहुत लगता है, कब पूरा होगा, कैसे पूरा होगा, इसी के बारे में सोचते रहते हैं और बहुत ही सोचते रहते हैं कि 4000 घंटे का watch time कैसे पूरा करें। तो आज मैं जो आपको ट्रिक बताऊंगा कुछ जेन्युइन ट्रिक है। ये जो 4000 घंटे का watch time है ये कोई एक दिन में, दो दिन में या 5-10 दिन में पूरा नहीं होने वाला, क्योंकि 4000 घंटे का watch time आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा होता है, मतलब कि नए यूट्यूबर के लिए बहुत ज़्यादा होता है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
तो मैं इस चैनल को सक्सेस करके बताऊंगा और आप लोगों के साथ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करता रहूँगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। 4000 घंटे का watch time पूरा करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहली टिप मैं बताता हूँ कि सबसे पहले आपको थंबनेल पे ध्यान देना है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अपना थंबनेल बहुत ही अट्रैक्टिव बनाना है। अगर आपका थंबनेल अट्रैक्टिव है, आपका थंबनेल कैची है, तभी आपके थंबनेल पे कोई क्लिक करेगा और आपके वीडियो के ऊपर व्यूज़ आएगा।
जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप?
तो ये हो गया। दूसरा बात है कि आपका जो टॉपिक है, आपको टॉपिक अच्छे से सिलेक्ट करना है और अपना टॉपिक के रिलेटेड ही आपको वीडियोस बनाना है, ना कि टॉपिक से भटकना है। ठीक है, सिर्फ एक ही टॉपिक पर वीडियो बनाइए और लगातार वीडियो बनाइए, आपकी व्यूज़ आने शुरू हो जाएंगे। ये फ्री वाले टिप थे। और लास्ट में जो मैं एक पॉइंट बताऊंगा, उस पॉइंट को अगर आप ध्यान से समझेंगे, ज़्यादातर यूट्यूबर को यही प्रॉब्लम होती है कि 4000 घंटे का watch time कैसे कंप्लीट करेंगे तो हमारा चैनल मोनेटाइज हो। तो आपको सबसे पहले फोकस ये नहीं रखना है कि मोनेटाइज कैसे होगा, 4000 घंटे कैसे कंप्लीट करेंगे, इस पर फोकस नहीं करना है। आपको फोकस करना है अपने कंटेंट पे, ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट डिलीवर करना है और आपका 4000 घंटे का watch time कंप्लीट हो जाएगा।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिससे हम हमारे 4000 घंटे का watch time कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैं हूं मिलन गोस्वामी और स्वागत है आप लोगों का हमारी इस चैनल पर। इस चैनल पर आप लोगों को यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं टिप आपको ये दूंगा कि आपको लॉन्ग वीडियो बनाना है, मतलब कि थोड़ा लॉन्ग वीडियो बनाएंगे, जितना लॉन्ग वीडियो बनाएंगे उतना आप लोगों के वीडियो के ऊपर आपको व्यूज़ मिलेंगे। व्यूज़ मतलब watch time मिलेगा। ठीक है, तो किसी ने भी अगर आपकी वीडियो के ऊपर क्लिक किया है और आपकी वीडियो 2 या 3 मिनट की है तो उसके अंदर आपको 3 सेकंड, 4 सेकंड, 5 सेकंड का watch time मिलेगा। और अगर आपने वीडियो लंबी बनाई है 8 मिनट 10 मिनट की, तो आपको कम से कम 1-2 मिनट का व्यूज़ मिल जाएगा, मतलब कि 1-2 मिनट का जो watch time है वो आपको मिल जाएगा। तो मतलब जितना लंबा आपका वीडियो होगा उतना आपका watch time ज़्यादा मिलेगा। तो इसी तरह से आपको लंबी वीडियो बनानी है, मतलब कि 8 या 10 मिनट के अंदर की वीडियो बनानी है और इतनी ज़्यादा भी लंबी नहीं बनानी है कि 15-20 मिनट की 30 मिनट की वीडियो नहीं बनानी है। बिना काम का अगर आप बकवास किए जा रहे हैं तो आपकी वीडियो कोई नहीं देखेगा। मतलब कि आपकी वीडियो के अंदर कंटेंट में दम होना चाहिए, आपका कंटेंट अच्छा होना चाहिए, तभी आपकी वीडियो पर watch time मिलेगा। और अगर आपका वीडियो एंगेजिंग नहीं है, आपका वीडियो अच्छा नहीं है, आपका वीडियो देखने लायक नहीं है, तो कोई भी आपके वीडियो को देखेगा नहीं। अब हमने लॉन्ग वीडियो बना दी, लॉन्ग वीडियो डालना शुरू कर दिया है, तो आपकी वीडियो के अंदर व्यूज़ कैसे आएंगे? अगर आपकी वीडियो कोई देखेगा नहीं, आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आएगा, तो आपका 4000 घंटे पूरे नहीं होंगे। तो आपको क्या करना है, आपको जो आपके टॉपिक के रिलेटेड जो भी चैनल्स है, जो भी बड़ी चैनल्स है, उनको टारगेट करना है और उन चैनल को टारगेट करते हुए आपको वीडियो बनाना है। मतलब उसके अंदर कोई भी बड़ा यूट्यूबर है तो उसको आपको टारगेट करना है कि उसके उसने व्यूज़ कैसे पाए हैं, उसने स्ट्रगल क्या किया है, उसके निजी ज़िंदगी क्या है, उसने सबसे पहला वीडियो कौन सा डाला है। तो इस तरह के आप उनको टारगेट करते हुए अगर वीडियो बनाएंगे तो आपकी वीडियो के अंदर एंगेजिंग बढ़ेगा। आपकी वीडियो के अंदर आपको जब उस वीडियो का थंबनेल बनाए तो उसके ऊपर आप उसकी फ़ोटो भी लगा सकते हैं और कुछ ऐसे वर्ड लिखे कि देखने वाला सीधा क्लिक करके वीडियो देखने लगे। और आपको कुछ ऐसा भी नहीं करना है कि थंबनेल के अंदर कुछ है और वीडियो के अंदर कुछ है, तो ऐसा नहीं करना है। थंबनेल के अंदर वही लिखना है जो आपने वीडियो के अंदर बताया है, तो तभी आपके जो व्यूअर्स है उनको आपके ऊपर ट्रस्ट होगा और आपको सब्सक्राइब करेंगे और आपको वॉच भी करेंगे। आपका और आपके व्यूअर्स का एंगेजिंग बना रहेगा और आपकी वीडियो फुल वॉच की जाएगी और आपके 4000 घंटे कंप्लीट हो जाएंगे। बड़े यूट्यूबर को टारगेट करके अपनी वीडियो बनानी है और वहाँ से आपको watch time इंक्रीज़ करना है। मैं एक तीसरा टिप देता हूँ, ये टिप भी बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप है और लास्ट में जो टिप बताऊंगा वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही वर्क करती है। उस टिप को अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आपके 100% एक महीने के अंदर अंदर 4000 घंटे का watch time कंप्लीट हो सकता है। ठीक है, अगर आप ठीक से ढंग से इसको फॉलो करते हो तो। तो यहाँ पर हम टिप की बात करें तो अभी लास्ट टिप नहीं आई, अभी इसके बाद भी एक लास्ट टिप बाकी है। जितनी आपसे वीडियो बन सके उतनी वीडियो एक दिन के अंदर आपको डालनी है, मतलब कि आपको रेगुलरिटी बनाए रखनी है। हर दिन आपको वीडियो डालना है, एक वीडियो डालना है एक डालिए, दो डालना है दो डालिए, जितना हो सके ज़्यादा वीडियो डालिए। जितना आप ज़्यादा वीडियो डालेंगे उतनी यूट्यूब आपकी वीडियो को सजेस्ट करता रहेगा, मतलब कि आपकी रीच बढ़ाता रहेगा। जितनी वीडियो आप ज़्यादा डालेंगे उतनी आपकी रीच बढ़ेगी, मतलब इम्प्रेशन बढ़ेंगे। इम्प्रेशन बढ़ेंगे तो आपके व्यूज़ भी बढ़ जाएंगे। इम्प्रेशन कैसे बढ़ते हैं? ज़्यादा वीडियो डालने से। जब मैंने एक वीडियो डाला तो यूट्यूब उसको 500 लोगों तक पहुंचाएगा और जब मैं दूसरा वीडियो डालता हूं तो वो वो वीडियो भी यूट्यूब 500 लोगों तक पहुंचाएगा। मतलब कि मेरे इंप्रेशन हो गए कंप्लीट 1000। तो दो वीडियो के अंदर 1000 इंप्रेशन आते हैं। तो सोचो कि आप 30 दिन के अंदर 60 वीडियो डालेंगे तो 60 वीडियो के 60,000 इंप्रेशन मिलेंगे। तो जितना इंप्रेशन ज़्यादा मिलेंगे उतने आपको व्यूज़ ज़्यादा मिलेंगे। और उसके बाद आपका अगर थंबनेल कैची है तो तो आपके व्यूज़ आने ही वाले हैं और एक ही महीने के अंदर आप 4000 घंटे का watch time कंप्लीट कर सकते हैं। तो और लास्ट में जो मैं टिप बताने वाला हूँ, इस टिप्स को अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको 100% 4000 घंटे कंप्लीट होने में कोई भी देरी नहीं लगेगी। तो ये टिप्स है, आपको कोलैब करना है, आपको दूसरे यूट्यूबर से कोलैब करना है। मतलब कि आप एक वीडियो बनाइए, उस यूट्यूबर के साथ आपको एक वीडियो बनाना है, वो अपनी चैनल पर वीडियो डालेगा, आपको अपनी चैनल पर वीडियो डालना है और आप दोनों के चैनल के जो भी सब्सक्राइबर है वो एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएंगे। मतलब कि उसके जो सब्सक्राइबर है वो आपकी वीडियो देखेगा और आपके जो सब्सक्राइबर है वो उसकी वीडियो देखेगा। तो आपके भी बढ़ सकते हैं और उसके भी बढ़ सकते हैं। लेकिन आप अगर किसी को कोलैब करने को बोलेंगे तो आपसे अगर कोई बड़ा यूट्यूबर है तो उसको मत बोलना, वो कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। आपको क्या करना है, आपके जो लेवल का यूट्यूबर है उसके साथ कोलैब करना है। उसके साथ कोलैब करेंगे तो आपको वो यूट्यूबर भी सक्सेस होना चाहता है, उसको भी 4000 घंटे कंप्लीट करने हैं, तो वो आपसे जल्दी से मान जाएगा आप दोनों के साथ में वीडियो बनाने के लिए। अगर ये पांचों टिप्स आप अगर फॉलो कर लेते हैं तो आपको एक महीने के अंदर अंदर 4000 घंटे का watch time कंप्लीट कर सकते हैं। वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना मत भूलिए, ताकि और भी लोगों को ये पता चल सके कि किस तरह से हम 4000 घंटे का watch time पूरा कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।